हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग सीखने वाले हैं डेली यूज़ सेंटेंसेस। कुछ सेंटेंस मैं आपको बताऊंगा, उस सेंटेंस को मैं ट्रांसलेट करके भी दिखाऊंगा कैसे ट्रांसलेट किया जाता है। और यहाँ पे मैं एक एडवांस स्ट्रक्चर यूज़ करूँगा, वो फ्रेज़ मैं आपको बता दूंगा, वो फ्रेज़ को कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे इस सेंटेंस में आपको यूज़ करना है, सब कुछ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता दूंगा। आपको वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है, ठीक है गाइस। तो देखिए यहाँ पे मैं कुछ सेंटेंसेस पहले आपको बता देता हूँ, जैसे कि ऐसा क्यों है कि मैं टीचर के सामने जवाब भूल जाता हूँ, या फिर ऐसा क्यों है कि रोहन तुम्हें देखते ही डर जाता है, ऐसा क्यों है कि तुम हर साल कम मार्क्स लाते हो, ऐसा क्यों है कि मैं उसके सामने बोल नहीं पाता। तो ऐसे सेंटेंसेस आज हम लोग बनाना सीखेंगे। तो इस सेंटेंस को इंग्लिश में बनाने के लिए आपको एक स्ट्रक्चर का यूज़ करना है। वो स्ट्रक्चर है why is it that, why is it that, जिसका मतलब है ऐसा क्यों, ऐसा क्यों है कि, ऐसा क्यों है कि, ठीक है। तो चलिए सेंटेंस बनाना सीखते हैं। <clears throat> तो पहला सेंटेंस है ऐसा क्यों है कि मैं टीचर के सामने जवाब भूल जाता हूँ। इसका इंग्लिश बनेगा why is it that I forget the answer in front of the teacher, why is it that I forget the answer in front of the teacher. उसके बाद सेंटेंस देख लेते क्या है, ऐसा क्यों है कि रोहन तुम्हें देखते ही डर जाता है। इसे इंग्लिश में बनाने के लिए आपको एडवांस स्ट्रक्चर यूज़ करना है, वाई इज़ इट दैट, ठीक है। Why is it that Rohan gets scared as soon as he sees you, why is it that Rohan gets scared as soon as he sees you. समझ में आ रहा है आपको गाइस? आपको वीडियो को ध्यान से देखना है, ठीक है। चलिए अगला एग्जाम्पल देख लेते हैं। ऐसा क्यों है कि तुम हर साल कम मार्क्स लाते हो। इसे इंग्लिश में बोलने के लिए आपको क्या बोलना है, why is it that you get low marks every year, why is it that you gets low marks every years. चलिए लास्ट एग्जाम्पल बचा है उसे भी देख लेते हैं, और उसे देखने के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि वाई इज इट दैट कहाँ पे यूज़ करना है, ठीक है। ऐसा क्यों है कि मैं उसके सामने बोल नहीं पाता। इसका इंग्लिश बनेगा why is it that I can't speak in front of her, why is it that I can't speak in front of her. तो आई थिंक आपको समझ में आ गया वाई इज इट दैट कहाँ पे बनेगा, कहाँ पे यूज़ किया जाएगा, ठीक है गाइज। तो गाइज मिलते हैं किसी और नए से स्ट्रक्चर के साथ, तब तक के लिए अलविदा।